हलो तो नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आपका डीएस गुरूजी पे MS Office के वो MCQ जो की हर एक एक्जाम में आने के संभावना लगते हैं बहुत सारे एक्जाम में हैं बड़े-बड़े एक्जाम में पूचे गए हैं जैसे के IBV, SSBI के जो कलर्क एक्जाम होते हैं बैंक और प्योगिप जो एक्जाम में पूचे गए हैं उनको हमें यहां पर सोल करते हैं एज़ेटी पेपर से क्वेशन उठाय हुए होते हैं और उनको सोल करते हैं ताकि उनकी जो एक्यूरेसी है वो कापी ज़्यादा होती है बाकी जो कुछन होते हैं उनके एक्यूरेसी इतियाद नहीं होती अब इनका डारेट एक्जाम में आने की संभावनाए भी देती है तो चली यह सुरू करते हैं यहां पर MS Office के MCQ जो पिछले एक्जाम में पूछे गया है पहला क्यूस अपना है बाई डिफोट डॉक्यूमेंट मोड में परिंट होता यानी दूसरा है तो तो उसको किस मोड में करते हैं, उसका मोड क्या होता है, दोस्तों, प्रिंट होने के दो मोड होते हैं, मैं आपको बताओं, पहला डोकुमेंट आपका इस प्रकार से प्रिंट होता है, दूसरा डोकुमेंट आपका इस प्रकार का होता है, वो प्रिंट होता है, ये जो है, इस कोई नहीं लेंड इसकेप मौड ये होता है एंढ की स्कृরिन जैसा न संधी होता है आत् utilized ये वंदर को मैं उपकर घ्राइड होता है अगला प्रसमें देखते हैं word processing program मों में से किस प्रकार की file बनाई जाती है दोस्तों word processing word का नाम जहां आ गया ना तो एक file बनती वर्ड से जो file बनती उस file का नाम क्या होता उसको अपन extension लिखते हैं और c doc file उसे हम बोलते हैं तो doc file जो बनती है उसका पुरा नाम होता है document file तो सही answer क्या हो जागा document file database file वो होते हैं नहीं को database file DBMS पे एक्सल में बनती है storage file नहीं होते है storage file एक अलग चीज होती है storage devices होती है storage file कोई होती ही नहीं worksheet file है यह बनती है आपकी spreadsheet से और graphical file बनती है आपकी MS access से तो यह सारे option वैसे भी आप गिलत कर सकते हैं वो document file जो है प्रियुक्ता document को जो नाम देता है उसे क्या कहता है यानि प्रियुक्ता document जो document आपने बनाया है उससे अगर आपको कोई अब आप उसको सेव कर दिया आप उसको तो किस प्रकार से देखते हो इस इस फाइल का कुछ नाम आप ने दिया होगा जीसिज फाइल का नाम देऊ होगा शुछ भी नाम देदब पका नाम दे दो तो उसे हम कहते हैं फाइल नेम जुद्धा डोकुमेंट को बिंध नाम से सेव करना हो तो क्या करना होगा यानि कि आपके पास कोई डोकुमेंट है अब इसको नाम चेंज करना है आपको तो आप किस प्रकार से इसका नाम चेंज कर सकता है, पहला option पर धियान लगाईए, तोड़ा नजल दिखाईए, पहला option जो है अपना, document को फिर से type करें और भिन्ने नाम देदे, ऐसा होता है कि ऐसा कभी नहीं होता, document को दुबारा type क्यों करेंगे, अपना नाम ही तो चेंज क आपके पास क्या होगा, option आता है, उसको अलग जगह पे, location पे, उसको save करनेगा, तो यह हो जाता है, आपका जो प्रशन है, यह आया था, दो तिन बार यह रिपीट हो आई, union bank में भी आया है, color के एक्जाम है, IBTS में भी पूछा गया है, 2011, ज्यादा पुराना प्रशन नही है, ऐसे प्रशन रिपीट होकर आने की समभावना ही रखते हैं, जब आपको कोई part, यानि text, एक प्रश्ट से अलग प्रश्ट पर ले जाना हो, तब सबसे अच्छा तरीका क्या है, यानि कि आपको text एक प्रश्ट से दूसरे प्रश्ट में ले जाने हैं, तो उसका तरीका क्या होना चाहिए, आपके पास ये प्रश्ट में पूचा हुआ है, अब ये प्रश्ट में पूचा हुआ है, तो यहाँ पर हम देखते हैं, क्या चाहिए होगी, पहला जो option है, drag और drop करो, दूसरा option है, cut और paste करो, तीसरा option है, delete और type करो, और D option है, file को replace करो, तो दोस्तों, एक document, जिसमाल में, यहाँ पे, C पे, जो मेरा cursor जा रहा हुआ, देखिए, क्या लिखावा, more document को, ने document को कोपीपेस्ट करना, इस land को उठा के, अगर मैं यहाँ से हटा लूँ, और किसी और document में रखूँ, तो उसे क्या कहूँगा, मैं, simply cut paste कहते हैं, अपने उसको, cut paste, या तो इस प्रकार से, यहाँ पर यह हर एक चीज़े होती है, और आप easy-ly इन चीज़ों को समझ सकते हैं, कोई यह ठब चीज़े नहीं है, अगर आप थोड़ा से दिमाग लगाएंगे, तो आसानी से आपको सब चीज़े समझ में आ जाएगी, बढ़ते हमां अगले प्रस्न क की है, पहला option है, memory से storage के माध्यम तक के दस्तावेज को कोपी करना, यानि basically यह पूंच रहा है कि saving किसे करते हैं, यह saving के प्रक्रिया क्या है, तो memory से, यह आपकी memory से storage माध्यम तक दस्तावेज को को कोपी करना, कहीं ने कहीं यह answer सही लग रहा है, आगे का answer अपन देखते है दस्तावेज की वर्तमान इस्तिती में बदलाव करना, नहीं, अगर आपने कोई दस्तावेज आपके seed driver में रखा हुआ है, उसको आप D में रख देते हैं, तो उसका कोई saving धोड़ी हुई हो, saving के प्रक्रिया नहीं हुई, आपने दूसरे जगह पर save तो उसको क्या है, लेक आप उसमें editing करते हुँ, यह भी नहीं होता, editing करना, यह memory का, या saving का पार्ट नहीं होता, इनमें से कोई नहीं भी आने ही सकता, सही answer इसका होगा, जो मैंने पहले रेट लगा दिया था, दस्तावेज की वर्तमान इस्तिती में बदलाव करना है, यानि कि एक file जो आपके pen drive म save कर दिया, तो उसे क्या कहेंगे पन, that is called saving, यहाँ पूछा गया है, saving, ठीक है, तो इस पुछाब से यह answer आपका setting बेरता है, अगला प्रस्न है, directory में directory को कहा जाता है, यानि यह directory लिखावा है, directory एक्चुली होता है, directory में directory को कहा जाता है, directory में directory जो होता है, यानि यह directory है, directory यहाँ पे लिखावा है, तो आपको थोड़ा यह सब्दों का manage करना पड़ता है, हर एक चीज का, क्योंकि कई बार एस सब्द भी लिखे आएंगे, तो आपको उसको थोड़ा समझना ऐसा नहीं, कि उसका सब्द को देखके यह आप मतलब इचलित हो जाएं, पहला होता है, मिनी directory यह question जो था, बहुत important question और यह question मैंने मेरे mock test जो हमारी site है, www.ds.guruji.com उसमें भी पूछा हुआ है, तो मिनी directory, junior directory, part directory, sub directory, इसका सही आंसर है, sub directory, आप mock test जाके में देख सकते है, mini directory नहीं होता, junior directory भी नहीं होत इसका सही आंसर है, sub directory, और यह प्रस्ण union bank में, clerk के exam में पूछा गया था, तो यह भी बहुत important question मलता है, zoom आ गया, command चैनित किये जाने से, अब डेडेडेडेडेज, अब इस प्रकार के प्रस्ण आपको exam में मिले तो आपको घबराना नहीं है, क्योंकि ऐसा निया आपको ल तो हम देखते हैं, इसका पहला option, अलग दर्चन, view में दस्तावेज को copy को खोलता है, ऐसा नहीं होता, यह गलत है, परदस्सी दस्तावेज की copy print करता है, नहीं ऐसे भी नहीं होता, परदस्सी दस्तावेज की copy print तोड़ी करता है, अगर zoom command से, आप देखेंगे तो परदस्स मुझे केते हैं तो क्या प्रदसित दस्तावेश का विस्तारन है विस्तार हुआ यह पहले से सेव किया गया फाइल एडिट किया जाए तब ऐसे प्रसंट भी पूचे गया है अब धिरी दिरी लेवल बढ़ रहा है पहले आप कह रहे तकी सर बहुत इजी है ऐसा नहीं पूच और बहुत दीपली हमें जाना है बहुत एंड तक जब आपको इसकी कुशन देखोगे तो इतने हाईले उनकी कुशन आएगे कि आपके पल्ले तक नहीं पढ़ेंगे कि क्या चल रहा है लेकिन सब कुछ चीजे में यह आपको यह देख रहे हो इनमें से कुशन चपेंगे यह जो कुशन आपने डंग से पढ़ लिए यह आपने दो तेन बार इस वीडियो को देख लिया तो यह आपको याद है क्योंकि इतना मैं बोल बोल के आपको सब को बता रहा हूं समधा रहा हूं तो उस चीज का थोड़ा ध्यान रखें इनको थोड़ा सीरियस लिले आप अगला प्रस्ण अपना है वो है यदि पहले से सेव किया गया फाइल एडिट किया जाए तब क्या होगा अगर पहले से सेव किया गया फाइल एडिट किया जाए तब क्या होगा परिवरतन को स्टोर करने है तो फाइल फिर से सेव करना जरूरी है यानि समझ गया आप अग को फिर से सेव करना जरूरी है तो ये बात क्या है सही हमें लगती है अब आगी भी पढ़ते हैं आगी क्या option है पर्वेटर अपने आप फाइल में सेव किये जाएंगे नहीं किये जाएंगे एक पेस से ज्यादा लंबाई हो जाने पर ये तो लंबाई की तो बात ही नहीं थी डोकुमेंट में और इसका नाम बदलना होगा जरूरी नहीं नाम बदलो आप लेकिन उसकी वो बदलनी होगी जो उसकी डेस्टिनेशन है तो डेस्टिनेशन कहां से बदलती है सेव एज से अपन सेव एज करते हैं कल टेस्ट करके उसके बाद option आता है फाइल का option खुलता है उसके बाद सेव एज आता है सारा को जो मैंने detail में बता रखता है video lectures में तो सेव एज करते हैं पर उतना इस्टोर को फाइल स्टोर में सेव करना जरूरी है इस प्रकार से इसका answer हो है यानि कि budget बनाना है आपको तो आपको कौन सा सुप्टेल इस्तमाल करना पड़ेगा budget दोस्तों budget क्या होता है budget जो होता है वो क्या होता है एक टेब्लिंग ही तो होती उसमें हर एक चीज देद साध lly होगी किया कि चीज़ आएगी कि खर्च होगी तो नहीं करना है तो कि 내ुए। टेब्लिंग करने प도 गाइं सब्सक्वाइब नहीं होगी यह एक्सल है तो यहां पर एक्सल का झाल औ। यहाँ पर एक टेबलिंग का ओसी या तो सचीज में होती यहाँ अपने एकसल में होथी तो यहाँ पर एकसल गा आरा आ रहा है डिन्हें और प्रोसिश्सूर में नहीं होगी वर्ड में ऐसा नहीं वहता वर्ड में ऐना है नहीं आतव है तो यह सब चीज है बहुत ईजिली समझ में आ रही है और बहुत ईजिली आपको यह समझ रहा हूं अगले पुर चलते हैं अगले प्रस्ण को लेते हैं अगला प्रस्ण हमारा है अगला प्रश्न है Cell में दर्ज किये गए Cell में दर्ज किये गए अंको और सुत्रों को फर्मूले को कहा जाता है यानि किसी Excel का प्रश्न है Excel में मैं आपको चीज बताई थी दो चीजे होती है एक row और एक column row कौन सी होती है row होती ही जो इधर से इधर चलती है column कौन से होती है जो उपर से नीचे आता है समझे मैं बात और जब किसी Cell के बात आती है तो ये चीज आप देख लें ये Cell है अपना तो सबसे पहले क्या आएगा सबसे पहले आएगा C अफिर आएगा row यानि सबसे पहले C का नाम आएगा फिर row का नाम आता है Cell का address में ये प्रसन भी बहुत बार पूछे जाते हैं तो आपकों ये पंद्धूज नहीं होना अब बात करते है Cell में दर्श किये गए अंकों को सुत्रों को फरूगलों को कहा जाता है क्या कहा जाता है उनको जो आपने Cell में जो लिखे हुए होता है Labels, Label हम कहते हैं Label अलग चीज होती है Cell का Label दिया जाता है कि ये Cell इससे प्रदेशित होता है ये से कुल के आता है Label हम कहते हैं आंकित परिष्टी या Numeric Entries बिल्कुत सही आंसर है इसका सही आंसर होता है आंकि और परिष्टी जो उसमें लिखी होती है यानि कि जैसे कि Excel है उसमें कोई बहुत सारी चीज़े लिखी हुए तो उससे भी क्या कहेंगे आंकि जो Numeric Entries होती है या Alphabetic Entries होती है तो Entries उने हम कहते हैं इसे नुमेरिक की जैगा और भी आ सकता है Alphabetic Entries भी आ सकता है तो आपको इस प्रकाल से इसको देखना है यह आया था बैंक ओ बडोदा कुशन में आप सारी कुशन अर्दिकां सेट्गा में पूचे में बताने जोट नहीं है Microsoft Office यह एक उधारन है दोस्तों बहुत सी बार मैंने बताया आपको Microsoft Office किसका उधारन है तब से पहले आपको याद रखने यह Application Software है Microsoft Office दूसरा पहला ओप्शन है Close Source Software दोस्तों Close Source Software Microsoft Office है या नहीं है यह आपको तब पता चलेगा कि Microsoft Office में कोई बदलाव कर सकता है क्या या कोई उसमें कुछ भी चेंज कर सकता है Close Source और Open Source यह चीज होती है जिसमें पबलीकली कोई भी बदलाव कर सकते है ऐसा Software होता है जिससे अपना Android है वो Open Source है अपना Windows है वो Close Source है तीसरा ओप्शन हमारे पास आता है City समानतर Software Market Software होता है वही यह है जो Market में उपलब्ध है City समानतर Software है यह यानि कि City समानतर समझे आप कितनी हिंदी का यूज किया है यानि कि सेम एक के बाद एक Dependent जो होता है परेली जो चलते हैं उन्हें हम City समानतर Software करते हैं इनके परेली चुप्टेर कौन से हैं इनके परेली चुप्टेर डोकुमेंट के जो चुप्टेर होता है Microsoft को बहुत तारी चुप्टेर इसे की अपना Outlook है अपना Word है अपना Excel है अपना Publisher है इस प्रकार से जो समानतर Software चलते रहते हैं उन्हें हम City समानतर Software केता है यह हिंदी में है उसे प्रकार से City समानतर Software यह है तो Vertical Market Software भी यह नहीं है City समानतर Software है Compiler तो C में आता है वो Compiler करता है तो Compiler यह है नहीं तो इसका सही अंसर हो जाएगा C City समानतर Software समझ में हैं City यह बहुत ज़्यादा Hindi का इसमें देर रखा है Hindi का essay आपको थोड़ा का लेकिन यह जो Qsन है इसमें दो आपके रित्रिस्तान है और दोनु रित्रिस्तान जो है उसमें आपको कुछ फिल करना है ऐसे प्रस्न यह थोड़े deep प्रस्न होता है जो पूछे जाते हैं आपको भी पूछे जाएंगे तो किस चीज का प्रियोग को पी करके पेश्ट करने के लिए किया जाता है यह कहा हुआ है इस पूरे प्रस्न में चेहनीद पार्ट का टेक्ट को कोपी किया फिर क्या किया पेस्ट तो आपको यहां पड़ने वाली चीज़ क्या है कोपी और पेस्ट पूरी ल्एन इबारत मत पढ़ो अब दो चीज पड़ो, तो copy और paste किस से होता है, सबसे execution है, cult C press cult B, फोई ठब है यह नहीं, यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, cult C यहाँ से copy होगे, अब cult B, cult B से paste थोड़ी होता है, cult B से तो print होता है, तो print हुआ नहीं, अपने को copy paste करना है, cult S सेव कर दिया है, cult S, अरे यह सब गलत है, cult C press LTP, LTP तो कोई कमांड होती ही नहीं, और cult D, cult D bold करने लिए होता है, cult A, पुरा select करने लिए होता है, तो सही आंसर हो जाएगा, अपना C C नहीं, A, एक बार flow में आने ये बाद इसी चीज़े हो जाती है, अगला जो अपना प्रश्ण है, unit के रूप में, just, just, unit के रूप में, saved information का collection होता है, यानी जो unit के रूप में, जो information saved है, उनका collection होता है, सब्सक्राइबृट इंपर्मेशन होता है या निए जो के नहीं सकते हैं पाथ इसे के नहीं सकते हैं पाथ तो होता है जो बताता है नीज पौल ड़न बाद दी में जाओ दी के बाद C वाथ होता है file extension जो होता है जो जिससे मैंने बता था दी ओसी किया है file extension किसका document का do file का, extension होता ने हम से को जी हो लेगा, सही answer इसका folder है, ऐसे questions भी आते हैं, यह अलाबात में में पुछ आ गया प्रस् concet worksheet का basic unit जिसमें आप access में data enter करते हैं, उसे कहते हैं, worksheet का basic unit, अब इसका अंसर में आपको बताता हूं उसे हम सेल ही कहते हैं और सेल यहां पर विने बता हुआ है सेल का क्या काम होता है सब कुछ अपने पढ़ा हुआ है अपने Microsoft Excel में तो यह आज का लेक्चर खतम हुआ इस प्रकार से मैं हर एक दिन आपको लिए रोजाना लेक्चर लेकर करके आता हूं आप इनका लाव उठाईए और भी कोई जानकार है आप देना जाहते कमेंड में लिखिए और यह वीडियो लेक्चर आपको कैसे लग रहे है मेरे को कमेंड करके बताईए अगर अच्छे लग रहे हैं तो भी बताईए तो हम इसमें कुछ चैंजेज करने की गोसिस करेंगे वैसे यह सारे क्विसंद वह हैं जो अग्जामस में पूछे गए हैं और यह बहुत ही helpful है आपके लिए धन्यवाद है आपके लोग ठीजा हैं आपके लादी तापके लेओ रहे हैं बताईए आपके लगए हैं झापके लेग क्विस्दाए लादी सावादी को बताईए